तो लीजी दोस्तों South Facing की वीडियो भी हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं आपको plot size तो पता ही होगा जो हमारे regular viewers है उनको पता है अभी हमारी 25-50 की series जो है अभी हमने start कर रखी है इससे पहले इसकी North Facing की वीडियो आ चुकी है और ये South Facing की वीडियो है इसके बाद और East और किसी देरी के हमारी वीडियो की और आगे बढ़ते हैं और अगर आपको इस प्लान के बारे में details चाहिए तो वो details में नीचे description में लिखा हुआ है और उसी के साथ उसका download link भी आपको वहीं पर देखने को मिल जाएगा तो आप इस प्लान को download भी कर सकते हैं तो आईए दोस् इसके बाद अगर हम house के front के space की बात करें तो आपको यहाँ पर front में एक छोटा सा space देखने को मिल जाता है और इसी के साथ दोस्तों अगर हम house के parking area की बात करें तो इसका size आपका 10 feet 3 inch by 17 feet और 9 inch कर आएगा आप रोक 16 feet के आसपास लंबी आपको यहाँ पर parking देखने को मिल ज जाती है और दोस्तों हमारा एक parking area से gate हमारा house के kitchen की तरफ जाता है जो हमारी house की privacy के लिए हमने इसको दिया है अगर आपके घर में अगर कोई made आती है तो उसके लिए तो उसके बाद दोस्तों जो हमारे house की main entrance है उसको आप देख सकते हैं हम enter करते हैं enter करते ही आपको यहाँ पर house का जो drawing room area है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है और इसका size 12 feet change by 13 feet का है और दोस्तों इसके बाद आप house का dining area देख सकते हैं इसका size आपका 12 feet change by 14 feet और 9 inch का रहेगा और दोस्तों यह है हमारे house का kitchen area इसका size आपका 7 feet 3 inch by 10 feet का है जो आपके इस plot के according आपको यहाँ पर अच्छा size देखने को मिल जाता है अगर आप इस kitchen को extend करना चाहते हैं तो जो वो आपकी एक side में gallery है आप उस तरफ इसको extend कर सकते हैं और दोस्तों जो हमारे house के stair के नीचे का area है हमने उसको भी अच्छे तरीके से utilize किया है उससे पहले हम house का common toilet देख लेते हैं और इस common toilet का size आपका 5 feet 9 inch by 7 feet का है आप देख सकते हैं और जो इसकी ventilation है वो हमारे house के OTS में होगी OTS हम आपको आगे दिखा देंगे आप देख सकते हैं दोस्तों आपको यहाँ पर जो stair के नीचे का area है और जो हमारा OTS है उसको मिलाकर आपको यहाँ पर एक अच्छा washing area देखने को मिल जाएगा जो हमारा OTS है वो उपर से हमारा एक हिसाब से हमने उसको उपर से cover किया है आप चाहें तो आप अपने हिसाब से उसको cover करें या ना करें वो आपकी इच्छा है तो इसके बाद दोस्तों हम house के पूजा रूम की तरफ चलते हैं आप देख सकते हैं यह हमारे house का पूजा रूम है और इसका size आपका 5 वाई 4 फिट का है यह है दोस्तों हमारे house का bedroom number 1 और इसका size 10 फिट 3 वाई 16 फिट का है और दोस्तों आपको bedroom number 1 के साथ attached dressing देखने को मिल जाएगा अगर आप इसी dressing के side में देखी तो आपको attached toilet भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है और इस toilet का size 9 वाई 24 फिट का है और इस toilet की ventilation भी हमारे OTS के तरू होगी और हमारे bedroom number 1 की भी ventilation OTS के तरू होगी तो आईए चलिए, stairs से होते हुए हमारे house के first floor area की तरफ चलते हैं हम आपको उपर house का first floor area दिखा देते हैं stair आप देख सकते हैं, stair हमारे, जो हमारा stair case का area है इसका size 6 फिट वाई 10 फिट और 9 इच का है अभी हम उपर up कर चुके हैं, आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पर एक अच्छे size का family lounge area देखने को मिल जाता है यह आपका personal gathering के लिए है और दोस्तों आपको house के first floor के उपर भी आपको यहाँ पर एक जो यह common toilet है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है और इस common toilet का size 5 feet 9 inch by 7 feet का है और दोस्तों अगर हम house के second bedroom की यहाँ पर बात करें तो आपको इसका size 10 feet 3 inch by 16 feet का देखने को मिल जाता है आपको यहाँ पर अच्छा size देखने को मिल जाएगा और अगर आप इसी के साथ देखें तो इसी के साथ भी आपको same ground floor की तरह है attached dressing और attached toilet आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है बाट कि आप इसका overall view आप यहाँ पर देख सकते हैं और दोस्तों जो हमारे house का third bedroom है आप इसको as a kids bedroom use कर सकते हैं आप देख सकते हैं आपको इसके साथ एक attached wardrobe area भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है और इसी के साथ आपको attached balcony भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगी और सामने अगर आप यहाँ पर टीवी unit लगाना चाहें तो आप लगा सकते हैं हमने यहाँ पर नहीं दिया है क्योंकि हमारे house के हर bedroom में एक टीवी होना कोई जरूरी नहीं है तो इसी के साथ आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर अच्छे और बड़े size की आपको यहाँ प तो इसके बाद हम आपको house की fourth bedroom में लेकर चलते हैं इसका एक gate हमारा अंदर की side और एक gate हमारा house के balcony की तरफ कुलता है तो अभी हमने house की balcony की तरफ सेंट्री ली है आप interior तो आप यहाँ पर देखी सकते हैं और जो यह bedroom है दोस्तों इसका size 12 feet change by 13 feet का रहेगा same हमारे house के नीच ड्रोइंग रूम एरिया की तरह तो दोस्तों इसके बाद हम house के terrace पर आचुके हैं आप देख सकते हैं terrace आपको यहाँ पर काफी open देखने को मिल जाता है हमने इस बार ज्यादा इसमें plantation वगेरा नहीं किया है वरना space आप अच्छी तरह से देख नहीं पाते हैं वाकि आप यहाँ पर अपने इस आपसे आप जो हमारे house का common toilet है उसको आप same as it is आप उसको ऊपर बना सकते हैं और बाकि इसके जो OTS वगयरा है वो आप देख लीजेगा अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like जरूर करके जाए और दोस्तों इसी तरह की अच्छी अच्छी वीडियो देखने के लिए आप हमारे साथ जूड़े रहे हम आपके लिए वास्तू के इसाब से अच्छी अच्छी वीडियो लेकर आते रहेंगे तो इसके बाद हम आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में नमस्कार कर दो कर दो